Hello everyone, you are watching serialsiyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग अपडेट। वेल, बात करते हैं टीवी सीरियल ishq Ki dastaan naagmani की। तो इस शो में आपने पवित्रा पुनिया को देखा था चुड़ैल के रूप में, जिनको काफ़ी ज़्यादा पसंद भी किया गया था। भले ही ये शो अभी टीवी स्क्रीन से ऑफ एयर हो चुका है, लेकिन अभी भी लोग इसको मिस करते हैं और इस शो के नए सीज़न की डिमांड कर रहे हैं कि इस शो को जल्द से जल्द पार्वती और जो बॉन्डिंग था शिवाय का, उसे वो एक बार फिर से देखना चाहते हैं, जहां पर एक बार फिर से वो नागमणि की उसी इंटरेस्टिंग स्टोरी को देखना चाहते हैं। तो अब इसी के बीच जो लोग पवित्र पुनिया को मिस कर रहे हैं या फिर इस शो को मिस कर रहे हैं, उनके लिए लेकर आए हैं हम एकदम एक्सक्लूसिव अपडेट। वेल, ये बात तो आप सब जानते ही हैं कि रियल एक्ट्रेस पवित्रा अभी अपनी रियल लाइफ में एजाज खान के साथ रिलेशनशिप की खबरों को लेकर काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहती हैं। तो यहाँ पर एजाज ने खुद अपनी पवित्रा के बारे में एक बहुत बड़ा खुलासा करते हुए कहा है कि जब उनसे पूछे गए ये ख़ास बात कि ऐसा क्या उन्हें नज़र आया पवित्रा में, क्योंकि वो अब तक टीवी सीरियल में सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव किरदार ही करती हुई नज़र आई हैं, तो आखिर उन्हें बिग बॉस में ऐसा क्या नज़र आया पवित्रा में जो उन्होंने उससे अपना लाइफ पार्टनर बना लिया। तो एजाज ने आप सभी की प्यारी पवित्रा के बारे में एक ऐसी बात कही जो दिल छू लेने वाली थी और उसे सुनकर डेफिनेटली आप भी अगर पवित्रा के फ़ैन हैं तो हो जाएंगे काफ़ी ज़्यादा खुश। As per the new interview की बात की जाए तो एजाज खान ने यहाँ पर अपनी सो कॉल्ड गर्लफ्रेंड पवित्रा को अपनी माँ से कंपेयर करते हुए कहा कि मुझे अचानक से पवित्रा में अपनी माँ नज़र आने लगी थी। The way she treat me, the way she care for me, मुझे हमेशा से ऐसा ही लगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपको प्यार अपनी माँ से हो सकता है, लेकिन ऑल टाइम आप किसी में अपनी माँ नहीं देख सकते, क्योंकि आपको उस पर्सन की एग्जिस्टेंस भी देखनी होती है। मेरे साथ भी वही हुआ, जहां अट्रैक्शन, इन्फैचुएशन ऑफ प्यार शुरू हुआ मेरी माँ के जैसा दिखने से, तो वहीं मैंने रियल पवित्रा को जाना, तब मुझे वो और भी ज़्यादा अच्छी लगने लगी। उसके बाद बिग बॉस से निकलने के बाद हम लॉकडाउन में फंसे और उसके बाद हमें रियलाइज़ हुआ कि एक दूसरे की इम्पोर्टेंस कितनी है और तभी से हम अभी तक साथ हैं। वेल, आप कितने एक्साइटेड हैं एजाज और पवित्रा की शादी को लेकर के? कौन-कौन देखना चाहता है इन दोनों की रियल लाइफ जोड़ी? कमेंट ज़रूर कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।